नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ड स्काइ में हम यही सुनते आये हैं कि बालों में तेल लगाने के कई फायदे हैं बात सही भी है, तेल लगाने से बालों में चमक आने के साथ साथ तूटे हुए बालों की मरम्मत भी होती है और बाल घने होते हैं, लेकिन इन फायदों के साथ साथ तेल लगाने के कई सारे नुकसान भी है आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि रात में तेल लगाने से क्या होता है और रात में तेल लगाना कितना सही है हम बालों को मजबूत बनाने के लिए तेल लगाते हैं, लेकिन अगर तेल बहुत जादा देर तक लगा रह जाए तो बालों में काफी नुकसान करता है, क्योंकि सिर की तोचा कुछ प्राकर्तिक तेल पैदा करती है, जिसमें नमी बनी रहती है और अच्छी होती है, लेकिन बहुत जादा देर तक तेल लगाए रखा जाए तो जादा नम्मी हो जाएगी जिससे आपके स्कैल्प में फुनसी, फोड़े या दाने होने का डर रहता है अगर आप पूरी रात तेल लगाकर रखते हैं तो इससे आपके बालों की जड़े कमजोर हो जाती हैं क्योंकि बाल तकरीबन 7-8 घंटे तेल में रहते हैं और आपके सर में लगातार तेल लगाने से आपको कही तरह के नुकसान हो सकते हैं जादा scalp का oily होना अकसर scalp के लिए नुकसान दायक होता है और बालों को तेल लगाकर कसकर बांधना बालों को नुकसान पहुचाता है इसलिए कभी भी रात को तेल लगाकर नहीं सोना चाहिए अगर आप रात को तेल लगा कर सोते हैं तो सुबह उठकर आपको सर में दर्द या फिर खासी या जुकाम जिसी समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है रात को तेल लगाने से अकसर चहरे पर मुहासे भी आते हैं क्योंकि वो तेल आपके फेस पर लग जाता है अगर आप बालो को धोने से पहले एक घंटे पहले बालो में तेल लगाते हैं तो ऐसा करना आपके बालो के लिए बेहत फायदे मद होता है इससे आपके बालो में नैचुरल ओइल बना रहता है और आपके बाल रूखे भी नहीं होते हैं बालों में एक घंटा पहले तेल लगाने से आपकी तवचा भी बची रहती है, आपकी तवचा पर मुहासे भी नहीं आते हैं एक्सपर्ट के मुताबिक बालों में तेल लगाने का समय निश्चित होना चाहिए बहुत जादा तेल चुपड लेने से भी नुकसान होता है स्कैल्प के हिसाब से तेल लगाएं उतना ही लगाएं जिससे बाल सारी नमी सोख ले बहुत जादा चिकनाहट भी आपके बालों के लिए नुकसान दायक है तो दोस्तों मरे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया हुगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक इन चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले